उधारण ग्यारा निम्लिकित त्रिकोण मिती समीकरण के लिए ग्याद किजिए जहां 0 अंश छोटा है या बराबर है थीटा से या थीटा का मान छोटा है या बराबर है नभ्यांश से कॉस्थीटा बटा कोशेक थीटा धनेक धन कॉस्थीटा बटा कोशेक थीटा रिनेक बराबर दो हल सबसे पहले हम यहां पर इस दिये गए समीकरण में लगुत्तम निकालेंगे तो लगुत्तम हमारा आएंगा कोश्टक में कोशेक थीटा धनेक और कोशेक थीटा रिनेक अब इस लगुत्तम को इससे भाग देंगे कोशेक थीटा धनेक से तो यह दोनों कटेंगा और कोसेक थीटा रिनेक बचेंगा जिसे हम कोस थीटा से अंश में जो कोस थीटा उसे गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा कोस थीटा और कोश्टक में कोसेक थीटा रिनेक धन पुना कोसेक थीटा धन एक और कोसेक थीटा रिनेक को कोसेक थीटा रिनेक से भाग देने पर ये दोनों मान कट जाएंगा और कोसेक θिटा धन 1 को हम कोस थिटा से गुणा करेंगे कोसेक थिटा धन 1 рьह बराबर 2 या दोनों पक्षों में कौस थिटा तो यहां पे हम कोस थिटा को उभाईनिश निकाल लेते हैं तो कोश्टक के अंदर में बचेंगा हमारे पास कोशेक थीटा, रिन एक, धन, कोशेक थीटा, धन एक, कोश्टक बन, बटा, यहां हम सर्वस्वमिका का प्रयोग करेंगे यहां सर्वस्वमिका का प्रयोग करने से यह बन जाया कोशेक की गहाद दो थीटा, रिन, एक कवर्ग बराबर एक, बराबर दो अब यहां पर हमारे पास कोशेक थीटा और कोशेक थीटा का योग दो कोशेक थीटा हो जाएंगा और रिन एक धन, एक जो है यहां पर धन एक, धन एक यहां बचेंगा हमारा, रिन एक और धन एक कट जाएंगा तो हमने प्राप्त होँगा कोशिक कौस थीटा गुणा रिनएक और धन एक हमारा कड गया तो कोशिक धीटा धन कोशिक धीटा दो कोशिक थीटा बटा कोसिक थीटा कोसिक की घाद दो थीटा रिन एक कमान होता है कौट की घाद दो थीटा बराबर दो चुकि हम जानते हैं कि कोसिक की घाद दो थीटा रिन एक बराबर कौट की घाद दो थीटा होता है या कॉस थीटा गुणा दो गुणा कोशेक थीटा का मान कोशेक थीटा को हम लिख सकते एक बटा साइन थीटा बटा कोट की घात दो थीटा बराबर दो या दो कॉस थीटा बटा साइन थीटा बटा कोट की घात दो थीटा बराबर दो आगे देखते हैं दो कॉस्ट थीटा बटा साइन थीटा बटा कॉट की गाद दो थीटा बराबर दो हमने देखा था या दो कॉस्ट थीटा बटा साइन थीटा जो है हमारा कॉस्ट थीटा बटा साइन थीटा होता है कॉट थीटा तो हम लिखेंगे इसको दो कॉट थीटा बटा कॉट की गाद दो थीटा बराबर दो अंश और हर से कौट थीटा को काटने पर हमें प्राप्त होंगा 2 बटा कौट थीटा बराबर 2 या तीरियक गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा तीरियक गुणा नहीं करेंगे हम यहां पर 1 बटा कौट थीटा को हम लिखेंगे एक बटा कॉट थीटा को हम लिखेंगे 10 थीटा तो हमें प्राप्त होंगा 2 10 थीटा बराबर 2 या दोनों पक्षों से 2 को काटेंगे हम या 2 का पक्षांतर करेंगे हम यहां पे तो हमें प्राप्त होंगा 10 थीटा बराबर 2 upon 2 हो जाएंगा उसका मान 1 हो जाएंगा अब हम देखते हैं कि 10 Theta बराबर एक जो आता है सारणी में 10 के 10 45 अंच में आता है एक के स्थान में 10 45 लिखेंगे इस तरह से हमें प्राप्त होंगा Theta का मान 45 अंच थुस तरह से हमने इस समीकरन का हल थीटा बराबर 42 ग्याद किया